हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए Valentine Special February 2022 की Love Tarot Reading। एंड देखिए, इस रीडिंग में मेरे पास खास हार्ट कन्फेशंस के कार्ड्स हैं और इन कार्ड्स में हम देखेंगे कि सीक्रेटली आपके partner आपके लिए क्या महसूस करते हैं या फिर क्या मन ही मन वो आपको कहना चाहते हैं और नहीं कहते हैं। And before I start the reading, wish you all a very very happy Valentine's Day. I wish all the happiness, all the joy for your relationship. And दूसरी बात, अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और देखिए, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी, शुरू करते हैं February 2022 की Love Tarot Reading। तो चलिए Taurus, आप लोगों के लिए देखें कि February 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये Valentine Special है, तो इस रीडिंग में थ्री सेट्स की जगह पर मेरे पास फोर सेट्स हैं। और फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली February मंथ में क्या हो रहा है। और देखिए फोर्थ सेट में जैसे कि आप रीड कर पा रहे हैं, हार्ट कन्फेशंस लिखा हुआ है। और इस सेट में हम देखेंगे कि सीक्रेटली आपके partner आपके लिए क्या महसूस करते हैं या फिर क्या वो आपको कहना चाहते हैं, नहीं कहते हैं, क्या उनकी ट्रू हार्ट कन्फेशंस हैं। और देखिए इसको हम रीडिंग के बाद देखेंगे। तो सबसे पहले देखिए आपकी एनर्जीज देख लेते हैं Taurus. और आपके लिए यहाँ पर डेविल का कार्ड है, एस ऑफ कप्स का कार्ड है and eight of pentacles reverse का कार्ड है, ओरेकल से लाइटनिंग, केश लव एंड टॉक्सिक के कार्ड्स हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है डेविल। और डेविल कहीं बहुत एक ऑब्सेसिव एनर्जीज की बात करता है, पॉजेसिवनेस की बात करता है, कहीं फिजिकल अट्रैक्शन, फिजिकल कनेक्ट या फिर फिजिकल इंटीमेसी की बात करता है। थोड़ा सा, थोड़ा सा नहीं, मैं कहूँगी कि बहुत ज़्यादा अपने तरीके से चीज़ों को चाहने की या फिर करने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी February स्टार्टिंग में या फिर February मंथ में रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे बहुत अगेन मैं कहूँगी एक ऑब्सेसिवनेस आप अपने partner के लिए महसूस कर रहे हैं। कुछ एरीज, सॉरी कुछ Taurus को लिटरली ऐसे लग सकता है कि भाई हर हाल में आपको आपके partner चाहिए ही चाहिए हैं। और देखिए जब हम ऐसी एनर्जीज में आते हैं Taurus, तो कहीं हम अपने ही प्यार के गुलाम हो जाते हैं, अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस के गुलाम हो जाते हैं। या मैं कह सकती हूँ कि ये सब चीज़ें इतनी हावी होती हैं हमारे ऊपर कि हम किसी और चीज़ को नहीं देख पाते हैं, नहीं समझ पाते हैं और कहीं देखिए एक घुटन, एक जकड़न भी इसके साथ आती है। और इस कार्ड को भी अगर आप देख पा रहे हैं तो ये कपल चेन से बंधा हुआ है। तो ऐसे ही देखिए बहुत एक बंधे हुए वाली फीलिंग आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए हो सकता है कि कुछ Taurus को इन जनरल भी और चीज़ों की वजह से एक प्रेशर, एक टेंशन फरवरी स्टार्टिंग में रह रहा है। और देखिए अगर आप अगेन मैं कहूँगी कि एक फ़िज़िकल इंटीमेसी अपने partner के लिए बहुत ज़्यादा फरवरी स्टार्टिंग में महसूस कर रहे हैं तो कहीं मिड फरवरी में ये ही आपकी you know physical एक अट्रैक्शन, स्पिरिचुअल या फिर मैं कहूँगी कि बहुत एक प्योर you know प्यार का रूप ले सकती है। तो देखिए यहाँ पे इनफैक्ट दोनों ही चीज़ें मुझे दिख रही हैं। मुझे खाली ये फिज़िकल अट्रैक्शन नहीं दिख रही है या फिर खाली लस्ट नहीं दिख रहा है, खाली फिज़िकल इंटीमेसी नहीं दिख रही है। फिज़िकल इंटीमेसी और लस्ट के साथ बहुत एक डीप हार्ट कनेक्शन भी Taurus आप अपने partner के लिए महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे लाइटनिंग का कार्ड भी एक अगेन प्यार मोहब्बत फीलिंग्स की बात करता है, लेकिन हो सकता है कि Taurus आपकी फीलिंग्स, आपकी इमोशंस, आपकी ऑब्सेसिव पॉजेसिव एनर्जीज इतनी ज़्यादा हैं कि डीपर लेवल पे फिर से यहाँ पे देखिए केज लव का कार्ड कहता है कि आप बहुत बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं। अगेन मैं कहूँगी कि अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस के जैसे कि आप गुलाम बन गए हैं, आप कोई और चीज़ नहीं सोच पा रहे हैं, नहीं देख पा रहे हैं। बैक ऑफ द माइंड में 24 घंटे आपके partner आपके माइंड में रह रहे हैं। और देखिए जब ऐसी एनर्जीज़ में हम होते हैं तो हमारा रिलेशनशिप टॉक्सिक तो होता ही है। और वैसे भी देखिए जब हम टू मच किसी के साथ करते हैं तो कहीं वो हमको फॉर ग्रांटेड लेते हैं या फिर देखिए वैसा रिस्पॉन्स हमें उनसे नहीं मिलता है और कहीं रिलेशनशिप में एक टॉक्सिक एनर्जीज आती हैं और उसके हम ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो देखिए बहुत क्लियरली यहाँ पर टॉक्सिक का कार्ड कहता है कि मन ही मन या तो आपको महसूस हो रहा है कि भाई ये रिलेशनशिप बहुत टॉक्सिक हो गया है, या फिर देखिए अगेन आप महसूस कर रहे हैं लेकिन खुद को भी एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, खुद को भी एक्नॉलेज नहीं कर रहे हैं। और अगर ऐसा आप कर रहे हैं Taurus तो इस चीज़ को ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए जब जो चीज़ें ठीक नहीं चल रही होती हैं और अगर हम एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो बैक फ्रंट पे वो बहुत पाइल अप होती रहती हैं और एक दिन वो इतनी बड़ी हो जाती हैं कि उनको हैंडल करना ही हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। तो फिर से मैं कहूँगी कि आप इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। और देखिए इन्हीं सब चीज़ों की वजह से यहाँ पे एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि या तो आप बहुत ज़्यादा ही अपने प्रोफेशनल फ्रंट में अपने आप को इन्वॉल्व कर रहे हैं, आप शायद अपनी एनर्जीज़ को डिस्ट्रैक्ट करना चाहते हैं, अपने माइंड को डिविएट करना चाहते हैं, या फिर कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि इतना ज़्यादा ये फीलिंग्स, इमोशंस आपके ऊपर हावी हो रही हैं कि आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट पे फोकस ही नहीं कर पा रहे हैं। आपका करियर भी किसी लेवल पे किसी तरीके से इफ़ेक्ट हो रहा है, या मैं कह सकती हूँ सफ़र कर रहा है। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप इस रिलेशनशिप के लिए ही एफर्ट करना चाह रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, या फिर बहुत ज़्यादा एफर्ट्स कर रहे हैं। देखिए जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफ़र कर सकता है। तो ये थी Taurus February मंथ की आपकी एनर्जीज़, और नेक्स्ट रीडिंग में हम देखेंगे कि आपके पार्टनर की क्या एनर्जीज़ हैं। तो आपके पार्टनर के लिए देखिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स हैं justice, moon and seven of swords. Oracle से आप लोगों के लिए पावर का कार्ड है, rendezvous and long distance love. तो देखिए सबसे पहला कार्ड यहाँ पे मुझे दिख रहा है जस्टिस, और जस्टिस कहीं लॉजिकल थिंकिंग की बात करता है, बहुत एक कोल्ड वाइब, कोल्ड एनर्जीज की बात करता है, या मैं कह सकती हूँ कि इमोशंस और फीलिंग्स के किसी लेवल पे मिसिंग होने की भी बात करता है। हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स को वे करके डिसीजन और चॉइस भी लेने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही Taurus आपके पार्टनर के लिए भी फरवरी स्टार्टिंग में या फिर फरवरी मंथ में रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे फिर से मैं कहूँगी कि बहुत माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं, राइट एंड रॉन्ग के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा हर चीज़ को देख रहे हैं। और देखिए शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी यहाँ पे लॉन्ग डिस्टेंस लव का कार्ड कहता है या तो एक डिस्टेंस इस रिलेशनशिप में किसी भी लेवल पे आ रहा है, या फिर आपके पार्टनर एक डिस्टेंस महसूस कर रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि ये लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है, शायद इसीलिए आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा लॉजिकली चीज़ों को देख रहे हैं और बहुत एक कन्फ्यूजन में भी हैं। क्योंकि देखिए मून का कार्ड बहुत ज़बरदस्त इमोशंस की बात करता है, लेकिन साथ ही साथ फियर की बात करता है, इनसिक्योरिटीज़ की बात करता है, कन्फ्यूजन की बात करता है। और कुछ Taurus के पार्टनर के लिए हो सकता है कि वो अच्छे से रात को सो भी नहीं पा रहे हैं। और देखिए डीपर लेवल के लिए रेंदुवेस फेथ का कार्ड कहता है कि जो भी सरफेस लेवल पे वो महसूस कर रहे हैं, कहीं मन ही मन जिस भी गॉड को वो मानते हैं उन पे फेथ करके आगे बढ़ना चाह रहे हैं, आपके साथ एक कनेक्ट बनाना चाह रहे हैं, आपसे मिलना चाह रहे हैं, इस रिलेशनशिप को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं। और देखिए यहाँ पे seven of swords reverse and power के कार्ड्स कहते हैं कि कहीं you know चीज़ों को अपफ्रंट होके नहीं डील कर रहे हैं, कहीं एक एस्केपिज्म वाली एनर्जीज हैं। और कहीं देखिए या तो उनको ऐसे लग रहा है कि भाई Taurus आपके मोटिव्स, आपके इंटेंशंस इतने अच्छे नहीं हैं और इसी वजह से एक चीटिंग वो महसूस कर रहे हैं, या फिर हो सकता है कि उनको ऐसा लग रहा है कि शायद वो ही इस रिलेशनशिप में इतने फेयर नहीं रहे। देखिए सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहीं चीटिंग की भी बात करता है और ये चीटिंग भी सब Taurus के partner के लिए डिफर कर सकती है। फिर से देखिए, कुछ Taurus के partner को लग सकता है कि Taurus आप इस रिलेशनशिप में इतने फेयर नहीं रहे, आपकी तरफ से कुछ चीटिंग वाली एनर्जीज रहीं। और कुछ Taurus के partner के लिए हो सकता है कि उनको ऐसे लग रहा है कि कहीं वो ही इस रिलेशनशिप में फेयर नहीं रहे। और देखिए ब्रॉडली स्पीकिंग देखें तो कहीं सेवन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि कुछ चीज़ों से छुपना चाहते हैं, बचना चाहते हैं, या फिर कुछ चीज़ों को छोड़ के आगे बढ़ना चाहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए यहाँ पे पावर का कार्ड कहता है कि you know एक सेल्फ कंट्रोल वो लाना चाह रहे हैं, बहुत ज़्यादा अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस को फिर से मैं कहूँगी कंट्रोल करके आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और सरफेस लेवल पे सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कह रहा है कि उस तरीके से वो नहीं कर पा रहे हैं, या फिर ऐसा करके उनको लग रहा है कि अगेन वो ही इस रिलेशनशिप के साथ फेयर नहीं कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे पावर के कार्ड में लिखा हुआ है to discover personal power in love is liberating and transforming. तो फिर से मैं कहूँगी कि कहीं अपनी फीलिंग्स को कंट्रोल करके बहुत डिसिप्लिन तरीके से वो हर चीज़ को डील करना चाह रहे हैं या फिर इस रिलेशनशिप में रहना चाह रहे हैं। और देखिए जस्टिस का कार्ड भी कहीं डिसिप्लिन की बात करता है, रूल्स बनाने की बात करता है। तो देखिए ब्रॉडली स्पीकिंग अगर आपके partner की एनर्जीज देखें तो यहाँ पे दो सोर्ड्स के कार्ड्स हैं, तो इमोशंस, फीलिंग्स हैं भी क्योंकि मून का कार्ड है, लेकिन कहीं देखिए वो प्यार मोहब्बत मिसिंग दिख रहा है मुझे ज़्यादा। मुझे एक लॉजिकल थिंकिंग दिख रही है और फियर इनसिक्योरिटी की वजह से एक इमोशंस दिख रही हैं, या फिर से मैं कहूँगी कि वो इमोशंस मुझे ज़्यादा दिख रही हैं और बहुत एक कंट्रोल करके आगे बढ़ना चाह रहे हैं वो। तो ये था Taurus आपके partner की एनर्जीज। और नेक्स्ट रीडिंग में हम देखेंगे कि फाइनली फरवरी मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए फरवरी मंथ के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं three of wands, four of cups and two of pentacles. Oracle से आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं फॉन्डनेस, विक्ट्री एंड फ्रीडम। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे थ्री ऑफ वॉन्ड्स दिख रहा है और थ्री ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं एक अकेलापन चाहने की या फिर एक अकेलापन महसूस करने की बात करता है, लॉन्ग टर्म की प्लानिंग करने की बात करता है, कहीं किसी चीज़ का किसी लेवल पे इंतज़ार भी करने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी Taurus फरवरी स्टार्टिंग में इस रिलेशनशिप में रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स के नीचे फ्रीडम का भी कार्ड है।
और फ्रीडम का कार्ड कहीं स्पेस की बात करता है। इस कार्ड को भी अगर आप पढ़ पा रहे हैं तो इसमें लिखा हुआ है love can only flourish and grow in freedom, create space to receive more. तो देखिए, हो सकता है कि आप या आपके पार्टनर एक स्पेस अपने लिए चाह रहे हैं और Taurus देखिए ये एनर्जी ज़्यादा आपके पार्टनर की दिख रही हैं, क्योंकि आप लोगों के लिए यहाँ पर डेविल का कार्ड था और डेविल कहीं एक ऑब्सेसिव एनर्जीज की बात करता है। तो देखिए आप तो स्पेस नहीं चाहते हुए दिख रहे हैं, आपके पार्टनर के लिए यहाँ पे जस्टिस का कार्ड है। तो देखिए ज़्यादा मुझे अगेन मैं कहूँगी कि आपके पार्टनर एक स्पेस चाहते हुए दिख रहे हैं, जिसकी वजह से एक अकेलापन या तो है या फिर एक अकेलापन महसूस कर रहे हैं। और देखिए कहीं Taurus बहुत इंपॉर्टेंट भी होता है कि एक हेल्दी स्पेस रिलेशनशिप में हो। एक कोटेशन भी है, relationships are like birds, if you hold them too tight they die, if you hold them too loose they fly. तो देखिए ना तो बहुत ज़्यादा हमें you know ढीला छोड़ना चाहिए चीज़ों को और ना ही हमें बहुत टाइटली पकड़ना चाहिए। एक मॉडरेट एनर्जीज बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। और यहाँ पे देखिए कार्ड्स की तरफ से आप लोगों के लिए एडवाइस भी Taurus रह सकता है कि अगर आप चाहते हैं कि आपका रिलेशनशिप ग्रो करे तो एक हेल्दी स्पेस ज़रूर आप अपने लिए और अपने पार्टनर के लिए क्रिएट करें। और फिर से देखिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स के कार्ड को देखें तो हो सकता है कि लॉन्ग टर्म के बारे में आप दोनों या फिर आप दोनों में से कोई एक ज़्यादा सोच रहे हैं और शायद इसीलिए देखिए थोड़ा सा पॉज लेते हुए दिख रहे हैं, किसी चीज़ का इंतज़ार भी किसी लेवल पे रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए कहीं मिड फरवरी के लिए यहाँ पे victory and four of cups के कार्ड्स कहते हैं कि किसी लेवल पे किसी तरीके की एक विक्ट्री इस रिलेशनशिप में मिड फरवरी में या फिर फरवरी मंथ में रहती हुई दिख रही है। और देखिए यहाँ पे हमने देखा भी था कि किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं तो हो सकता है कि फाइनली वो चीज़ किसी लेवल पे मिल रही है, एक जीत आप लोग महसूस करते हुए दिख रहे हैं। लेकिन देखिए ये जीत उतनी खुशी, उतनी हैप्पीनेस, उतनी जॉय लाती हुई नहीं दिख रही है, क्योंकि सरफेस लेवल के लिए फोर ऑफ कप्स का कार्ड कहीं बोर्डम, मोनोटोनस सी एनर्जीज की बात करता है, कहीं इमोशनली लो फील करने की बात करता है। और देखिए ये एनर्जीज भी Taurus ज़्यादा आपके पार्टनर की दिख रही हैं, क्योंकि आपके पार्टनर के लिए यहाँ पे मून का कार्ड था और आपके लिए तो देखिए यहाँ पे एस ऑफ कप्स का कार्ड था। तो आप तो full of love, full of emotions दिख रहे हैं, आपके पार्टनर कहीं बहुत ज़्यादा कंफ्यूज या मैं कह सकती हूँ कि इमोशनली बहुत ग्रेट फील करते हुए नहीं दिख रहे हैं। और उन्हीं की वजह से हो सकता है कि इस रिलेशनशिप में भी एक बोर्डम, एक मोनोटनस सी एनर्जीज मिड फरवरी में रह रही हैं, इसके बावजूद भी कि किसी लेवल पे किसी तरीके की जीत इस रिलेशनशिप में है। और देखिए एंड ऑफ फरवरी के लिए यहाँ पे फॉन्डनेस का कार्ड कहता है मन ही मन you know आप दोनों बहुत एक प्यार मोहब्बत एक दूसरे के लिए महसूस कर रहे हैं, लेकिन कहीं बहुत इम्पल्सिव चीज़ों को लेकर नहीं होना चाह रहे हैं, कहीं पेशेंटली या फिर सब्र से आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और कहीं देखिए टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि बहुत अप एंड डाउन इस रिलेशनशिप में चल रहा है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई दिन बहुत अच्छा है, कोई दिन इतना अच्छा नहीं है, कोई दिन एक एक्साइटमेंट महसूस कर रहे हैं और कोई दिन you know again मैं कहूँगी थोड़ा सा लो एनर्जीज में है। और देखिए कई दिन हो सकता है आपको ऐसे लग सकता है कि भाई आपके पार्टनर बिल्कुल ही इस रिलेशनशिप में हैं और कई बार आपको ऐसे लग सकता है कि उनको बिल्कुल अटैचमेंट नहीं है। तो देखिए ये दो तीन चीज़ें जो मेरे माइंड में आई, मैंने कहा कहीं टू ऑफ पेंटिकल्स का card in and out, up and down वाली एनर्जीज की बात करता है, कहीं किसी लेवल पे उतनी स्टेबिलिटी, उतनी सिक्योरिटी नहीं रहने की बात करता है। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए February 2022 का एक ओवरव्यू कि भाई आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। और नेक्स्ट में हम देखेंगे कि आपके पार्टनर सीक्रेटली आपके लिए क्या महसूस करते हैं। तो Taurus सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है, please give me some time and space. और रीडिंग में हमने देखा भी था कि आपके पार्टनर you know अपने लिए स्पेस चाह रहे हैं और आपके लिए डेविल कार्ड में हमने देखा था कि आप ऑब्सेसिव हो रहे हैं, आप कहीं वो स्पेस उनको नहीं दे पा रहे हैं या नहीं दे रहे हैं। और देखिए कार्ड्स ने आपको कहीं you know बोला भी था कि आपका रिलेशनशिप और ग्रो करेगा और फ्लरिश करेगा जब एक हेल्दी स्पेस आप क्रिएट करेंगे। और यहाँ पे भी देखिए बहुत ही क्लियरली आपके पार्टनर आपको कह रहे हैं कि उनको थोड़ा सा टाइम चाहिए चीज़ों को समझने के लिए, उनको थोड़ी सी अपने लिए स्पेस चाहिए। तो इस चीज़ का ख्याल Taurus आप ज़रूर रखें। और देखिए नेक्स्ट चीज़ वो आपको कहना चाहते हैं, एंडिंग्स मेक नेसेसरी बिगनिंग्स। तो देखिए ये जनरल रीडिंग है, यहाँ पे सब Taurus के पार्टनर डिफरेंट चीज़ों के लिए एक एंडिंग और बिगनिंग की बात कर सकते हैं। और Taurus ये आपका रिलेशनशिप है, आप ही बेहतर समझ पाएंगे कि किस चीज़ की एंडिंग और बिगनिंग की आपके पार्टनर बात कर रहे हैं। तो ब्रॉडली स्पीकिंग देखिए अगेन आपके पार्टनर कह रहे हैं कि कुछ चीज़ों को एंड करने की ज़रूरत है और कुछ चीज़ों को शुरू करने की ज़रूरत है। और देखिए यहाँ पे आपके पार्टनर आपको कहना चाहते हैं I fantasize about us together. तो देखिए ब्रॉडली स्पीकिंग तीनों ही मैसेजेस को अगर मैं कंबाइन करूं तो आपके पार्टनर आपके साथ कंपेनियनशिप चाहते हैं, टुगेदरनेस चाहते हैं, वो आपके बारे में सोचते हैं, उनके मन में भी फीलिंग्स और प्यार हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा मुझे Taurus दिख रहा है कि शायद आपकी तरफ से बहुत एक्सप्रेशन ऑफ लव हो जाता है, आप टू मच कर देते हैं, जिसकी वजह से कहीं इश्यूज और मसले हो रहे हैं। तो इस चीज़ का अगर आप ख्याल रखें अगेन कुछ चीज़ों को एंड करें और थोड़ा सा उनको टाइम दें, स्पेस दें, तो आप देखेंगे कि आपका रिलेशनशिप बेटर हो रहा है और आपके पार्टनर भी कहीं यू नो आगे आके चीज़ों को डील कर रहे हैं, वो भी कहीं आपको एक्सप्रेस कर रहे हैं, वो भी कहीं अपने प्यार या अपनी फीलिंग्स को आपको कम्युनिकेट कर रहे हैं। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए February 2022 की Love Tarot Reading। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।